धर्मं भजस्वसततं त्यजलोक धर्मान सेवस्वसाधु पुरुषान जहिकाम तुष्णाम अन्यस्यदोषगुण चिन्तनमाशु मुक्त्वाँ सेवा कथारसमहो नितरांपिबत्वं चिन्ता संतानहंतारो यत्पादाम बुजरेनवह स्वियानान तानिजाचारियान प्रणमामी मुहुर मुहुहु तस्यसेवां प्रकूर्वीत यावज्जीवं स्वधर्मतह नफलार्थम नभोगार्थम नप्रतिष्ठाप्रसिद्धे चतूर भीष्च चतूर भीष्च चतूर भीष्च त्रिभिस्तधा शडभिर्विराजते योसव। पंचधा रुदेमम वंदे नंदव्रजस्त्रीनाम पादरेणूम भिक्ष्णशह यासाम हरिकतोत गीतम् पुनाते भुवनत्रयम अज्ञान तिमिरांधस्य ज्ञाना अन्यन शलाकया चक्षुरुन्मिलितउयेना तस्मै श्रे गुरवे नमहा श्री भागवत भगवान नीजे श्री बाल कृष्णलाल नीजे श्री सहजानन्द स्वामी महराज नीजे श्री गनश्याम महराज नीजे सदेवदेवो भगवान प्रतिक्षताम कलेवरं यावदिदं हिनोम्यहं प्रसन्नहासा रुणलो चनल्लसन मुखाम बुजो ध्यान पथश्यतुर्भुजह। बिश्म अंति मवस्थामा हता त्यारे देवर्शियो राजर्शियो ब्रह्मर्शियो भिश्म महराज ना अंति मवस्थामा दर्शन करवा माटे पधार्या। पुज्यपाद गुणातितानंद स्वामीनु वचन छे के किटलाकने दर्शन आपवा माटे जव। अने किटलाकना दर्शन करवा माटे जव। भीष्म इतले दर्षन करवा योग्य पुरुष इतले देवर्शियो, राजर्शियो, ब्रह्मर्शियो आबधा एमना दर्षन करवा पधार्या अने श्री कृष्ण भीष्मने अंतिम अवस्थामा दर्षन आप पामाटे पधार्या जेवो भीष्मनो भाव हतो एवु भगवाने रूप धारण करियो ते आपने काले विश्तारपूर वक्ष्रवन करियो युदिष्ठिर महराजने भगवाने संकेत करेओ के हे युदिष्ठिर भीष्म हवे महाप्रयाण करशे तमने एमनी निकट जाओ औने धर्मन उपदिश करहाण करओ क्षण नो सरवाड़ो तेनू नाम जीवन जे मनुष्य स्वतंत्र कोई क्षण मा होय तो ते आज क्षण इटले वर्तमान निक्षण ते आपनी स्वतंत्र तानी क्षण छे बुदकाड आपना हाथ मान थी औने भविश्य पन आपना हाथ मान थी इटले जेनी वर्तमान नी क्षण सुद्रे तेनो भूत औने भविश्य बनने सुद्रे पण जेनी वर्तमान नी क्षण सुद्रे बगड़े एनू बनने बगड़े भूत पण बगड़े औने भविश्य पण बगड़े बिश्म ये इटले क्षण क्षणनों सदूप्योग करे एवा महा पूरुश। इमनु नाम भिश्म बिश्मने लागियो के हजु मारे प्राण प्रयानने वार चे। इतले समय नो यमने सद उप्योग करें और युदिष्ठिर महराद निकटाव्या त्यारे तेमने धर्मन उपदिश करें दान धर्मान राज धर्मान मोक्ष धर्मान विभाग शह स्थ्री धर्मान भगवत धर्मान समासव्यासयोग तह दान धर्मा राज धर्मा मोक्ष धर्मा स्थ्री धर्मा भगवत धर्मा विश्णु सहस्त्र नामन उपदेश आ बदू अन्ति मवस्थामा बिश्ममाराज युदिष्ठिर नाप्योग किटला कुपदेश हता ये समासपद्धती थी आपया शंग्षिप्तमा केवु तेने केवाई समासपद्धती और विस्तार पुर्वक समझावु येने केवाई व्यासपद्धती एटले समा सव व्यास योगता है केटलाक संग्षिप्त मा अने केटलाक विस्तुरत रिते उपदेशो युदिष्थिर महाराजने बिश्म महाराजे आप्या अनेक प्रकारना इतियास पुराणोना द्रश्टान्त नु निरुपन करी द्रण मा द्रण थाए तेवी वातो बिश्म महाराजे करी अने एटला मा तो प्राण प्रयान निक्षण आवे एटले तरत अच उपदेशो मा थी एज क्षणे बिश्म महाराजे मनने हटावी दितु महा पुरुषोनी बिजी विशेश्ता ये के जे कारिय करे एमा मन बुद्धी वाणी थी वात तद्रुप थी जाए के ए कारिय थी सफ़डता अवश्य प्राप्त थाए अने छोडवानी क्षण आवे त्यारे छोड़ियो होए तेनो वस्वसो एमना रुदई मा रहतो नथी अने नवा कारिय मा प्रवेश्च करे तो नवा मा एवा ओत प्रोत बनी जाए के नव एमना माटे नव रहतो नथी आपणू एमना थी उल्टू छे जुनू मकान छोड़ी नवा मकान मा रहवा गए आपणने त्राण वरस थाया होए औने त्राण वरस पछी आपणने कोग जुना पडोशी मड़ी जाए औने पूछे के फाव्यू तो आपणे शू कहिए जे अजू नव नव छे अला त्र पकड़े एटले हमा एटला तद्रूप थी जाए के नव यहमना माटे कशू रहतू नथी अत्यार सुधी जीवन हतू तो उपदेश आपयो लाग्यू के हवे प्राण प्रयान निक्षण आवी छे एटले उपदेश मा थी मन्ने हटाव्यू अने चित्त भगवान मा किविक्षण मा भिश्मय प्राण छूड़े हता तो लख्यू छे यो योगीनस चंद मृत्यूर वांचीतस तुत्तरायन हू उत्तरायन नो काल आव्यो अने भिश्मने लाग्यू के हवे मारे प्राण छूड़वानी योग्य घड़ी आवे गिताजीमा भगवान बे प्रकारनी गती बतावे छे शुक्ल गती अने कृष्ण गती उत्तरायन नी गती अने दक्षिनायन नी गती भगवान अर्जुन ने उपदेशाप्ता केचे के हे अर्जुन यत्रकाले त्वना वृत्तिम आवृत्तिम चैवयोगी नहां तत्रप्रयाता गच्छंती ब्रह्म ब्रह्म विदोजनाहा उत्रायन मां जे प्राणनों त्याक करेचे एने फरी संसार मां जन्म लेवो पड़तो नथी मुक्ति थी जाएचे अने दक्षिन आयन रात्री धूम क्रुष्ण पक्ष आवा बदा संयोग मां जे प्राणनों त्याक करे येने फरी संसार मां आववो पड़े चे जन्म लेवो पड़े चे आववो होई खरू अने मुक्ति माटे जो आज व्यवस्था होई उत्रायन ने दक्षिन आयन नी तो पची जब तप यगन याग योग उपासना ध्यान भजन भगती आ बदू करवानी जरूर खरी जवाना ची ये तो डॉक्टर ने कही देवानू के हजार रुप्या वधर थाय तो चिन्ता करता नी पड़ चवद जान्यों आरी सो दिखें ची आप जो उत्रायन सो थी मुक्ष थी आए ने अने येम लागे के उत्रायन मा जिवाना ची ये ने दक्षिनायन मा मरवाना ची तो उत्रायन मा लोकवात्मा हत्या करे मुक्ती थी आए तो पधि आऊ केम करें। सत्यनी कोई भाषा होती नथी आने सत्य क्यारे शब्दमा व्यक्त थतू नथी। आज सत्यनी वास्तविकता ची पड़ मनुष्य तरीके आपनी मरियादा कई। आपने शब्द सिवाई कसु समझी सकता नथी। ये मानस तरीके ने आपनी मरियादा ची। एटले मनुष्य ने समझावू होय तो शब्द नोज उप्योग करवू पड़े। सब्द सिवाई मनुष्य कसु समझी सकता नथी। ये आपनी मरियादा। अने सत्य नी खास्यत है कि शब्द मा ए आवे नहीं, सब्द इशारों चे सत्य तरपनों, पण सब्द मा सत्य प्रगट थाई नहीं, गमेटलों प्रयत्न करों चेता सत्य छुटी जाई सब्द थी अने महापुरुषों नी विशिस्ताए चे इटली बदी एमनामा करूना चे के जे सत्य शब्द माना आवे, एवु सत्य आपनने समझावा माटे शब्दों मा ढाड़वानों प्रयत्न करे चे त्यारे आवी भासानों उप्योग थाई चे जोतिष्नी द्रश्ती थी उत्तरायन एटले मकर संक्रान्ती थी मकर रासी मा सूर्य प्रवेश्करे त्याथी आरंब करीने छ महिना सुधी नो समय येने के वाई उत्तरायन नो समय अने चव जान्यवारी एटले मकर संक्रान्ती अगावना छ महिना एने केवाई दक्षिनायन तो जन्म मृत्यु माटे ने मुक्ति माटे आज व्यवस्ता होई तो बद्दा साधन निरर्थक थी आई तो आनू तात पर यह सु उत्तरायन एटले नाभी थी आरंब करीने मस्तक सुधी योग माच्छ चक्र छे मुलाधार, अनाहत, स्वाधिष्ठान, विशुद्धी, मनिपूर अने आगना आच्छ चक्र माजारे आपणी प्राण शक्ती गती करती होई उपर तरफ नी यात्रा प्राण शक्ती नी चालती होई एवी अवस्था माँ कोई सांसारिक पदार्थ माँ वासना रेती न थी आविस्थिती माँ प्रवेस्थाय त्यारे समझवानू आपणा माटे आ कयो समय चाले छे उत्तरायनू आने दक्षिनायन इतले नाभी थी पग सुधी चक्र छे यहने केवाई काम केंद्र काम क्रोध मद मोह लोभने मत्सर आच्छमा आपणी चेतना प्रवाहित्थती होई त्यारे समझवानू के आपणा माटे कयो समय चाले छे दक्षिनायनू आमा चेतना प्रवेशी होई ने प्राण छुटे त्यारे वास्ना ना लिधे स्वभाविक पुनर जन्म थाए औने उत्तरायन इतले उपरना चक्रों माँ गति करे चेतना उर्द्व गति करे त्यारे वास्ना ठी जिवात्मा शुद्ध बने अने एने आवो शुद्ध थैने मृत्युपा में त्यारे फरी संसार मा जन्म लिवो पड़े नहीं एटले भीश्मा उत्तराइणी प्रतिक्षा करती हती एटले आ काल सहायक तो खरो पण एनु तात्परी आचे पूता नी प्राण शक्ती ने सांसारिक बाबतो थी दूर लई भगवान मा जोडवा अभ्यास करता हता प्रहत्न करता हता अने एक शन अत्यारे आवी गई एटले भीश्मा माते कर्यों समय आवे हो उत्तरायनों यो योगिन अश्चंद मृत्योर वांचितस तुत्तरायन आक्षन आवी एटले तरत अज वातो माती भीश्मे मन्ने हटावी दीथू अने सु कर्यों तदो पसंरुत्यगिरस्थ अस्रणीर विमुक्त संगम मन आदि पूरुशे कृष्ने लसत्पीत पटे चतुर्भुजे पुरस्थिते मीलित द्रुग्व्यधार यतम अत्यार सुधी भीश्म महराज सेना नायक हता सेना पती हता हजारो सैनी कोने युद्धमा दोरता हता अत्यारे अग्यार सैनी कोने भगवान मा दोरे जे हजारो सैनिकोने दोरे तेने केवाई वीर अज्यार इंद्रियो रुपी सैनिकोने भगवान मा दोरे तेने केवाई महावीर बारना युद्ध मा तल्वार मदद करे अंदर नी लड़ाय मा कोई तल्वार काम मा आउती नची अंदर नी लड़ाय मा कई तलवार काम्मा आवे असंग सस्त्रेन द्रडेन छित्वा असंग रुपी तलवार ये अंदर ना युद्ध मा विजय आपे अने बंदुक ने तलवारो ये भार ना युद्ध मा विजय आपे अत्यार सुधी हजारो सैनिकोने दुरनारा भिश्मा हवे साचा अर्थमा महावीर बन्या कारण के पोतानी अग्यार इंद्रियो रूपी सैनिकोने भगवान मा दूरी विमुक्त संगा हा असंग सस्त्रेण द्रणेन छित्वाईटले विमुक्त संग सांसारिक संगती विश्मा महाराच सरवथा मुक्त बन्या अने आदी पुरुष भगवान आखोनी सनमुख हता एमा चित्त वृत्ति ने जोड़ी दिथी कृष्णे लसत्पीत पटे चतुर भुजे पुरस्थिते मीलित द्रुग्यधार यता श्याम वर्ण हतो अने लसत्पीत पटे पीडू पितामबर हतो श्याम अने पीडानो संयोग अना दी छे मेग साथे मेग श्याम छे तो पीडी विजडी जुड़ाईली छे भगवान नो वर्ण श्याम छे तो एमनी साथे पीडू पितामबर जुड़ाईलू छे क्रुष्णे लसत्पी तपटे चतुर्भुजे अने अमिलीतत द्रुग भीश्म एवी रिते भगवान ने जोई राया छे एवा अनिमेश नहीं ने के जोता जोता भगवान ना दर्शन करता करता भीश्मनी आखो उपर ना पलकारा क्षण माटे पन बंद थता नथी पापणों बंद थी थते एवी द्रश्टी भीश्मनी भगवान मा स्थीर थे अनि शू करियो विशुद्धया धारणया हता शुभ भगवान मा भीश्मये विशुद्ध धारणा करी धारणा योग शास्त्रनी साथमी अवस्थाचे नेत्राना पलकारा विर्मी जाए तेवी दिते भगवान ना स्वरूपने जोया करवू एनू नाम धारणा धारणानो बिजोपण अर्थाचे ध्यान कोने केवाए भगवानना एकाद अंगमा चित्त वृत्तिने स्थीर करी आगडवद्वू एनू नाम ध्यान अने भगवानना समग्र अंगमा चित्त वृत्तिने स्थीर करवी एने केवाए धारणा पण अनिमेश नहीं ने आवि द्रश्टी थाए भगवान मा त्यारे तेने केवाई विशुद्ध धार्णा इटले भिश्मनी भगवान मा धार्णा छे पण केवी धार्णा छे विशुद्ध विशुद्धयाधारणयाहत आशुभः अनितिना अन्नति निर्वाह असत्यने मदत पापाचरण थतु हतु त्या भिश्मनु मौन आ बदा भिश्मना दोश अता अनि दोश थया होई पाप थया होई तो शु करवू पड़े प्रायश्चित्य करवू पड़े भिश्ममाहराज ने थयू के मने प्रायश्चित्य करवानू समय तो मढ़यो नथी तो विशुद्धया धारणा भगवान मा विशुद्ध धारणा करी एटले बिश्मनु प्रायस्चित थाई गयु। के वुँ प्रायस्चित थिशु थाई। हता अशुभ। बे रित्या सब्दनो संधि विच्छे थाई। हता अशुभ। एक। अने हता अशुभ। शुभेटले पुन्य। अने अशुभेटले पाप। भगवान मा धारणा करवा थी बे वस्तु भीश्मनी बड़ीने भस्मत हीगे। शू भेटले पुन्य औने अशू भेटले पाप भगवान पासे जवु होए तो बेथी मुक्त थोऊ पड़े पाप थी पण मुक्त थोऊ पड़े औने पुन्य थी पण मुक्त थोऊ पड़े पुन्य होए तो स्वर्ग मा जवाए, सुख मा जवाए अने पाप होई तो दुख मा जवाई भगवान पासे तो बेथी मुक्त थे ये त्यारे जवाई एटले पुण्याई बंधन छे ने पाप पन बंधन छे पाप लोखन नी साकरनू बंधन छे अने पुण्या सोना नी साकरनू बंधन छे धारणा करी येटले आई बेई बंधनों मां थी हता शुभ पाप अने पुण्य थी मुक्त थया येमनु जाने प्रायश्चित थी गे अने गता युधव्य थह संसारनी पीडा क्या सुधी पजवे छे चित भगवान मां जोड़ता न थी त्या सुधी बिश्म मात्र बाण सैया उपर सुता हता तेवु नहीं जगत नो जीव मात्र बाण सैया उपर सुते लोचे बिश्म अर्जुन ना हाथ थी छुटेला बाणों नी शैया उपर हता अने आपने स्नेही, सगा, सम्मंदी, पडोशी, मित्र अने शत्रो ना वाग बाणों नी शैया उपर सुताची कोख हस्ता हस्ता गंबत मा कहने आगो मर तो बेदिवस सुधी आपने खावानू भावतू नची जो तो खरा मने आगो मर करूँ विनोध मा उच्चा रायलो मर शब्द पण आपने बेदिवस सुधी शांती पमाड़ी शक्तों नची तो आशू छे बाण सहिया थे शब्द रूपी बाणों नी पड़ आब अधी व्यथा पीड़ा क्या सुधी पहुचाड़ी भगवान मा चित्त न जोड़िये त्या सुधी एक वकद भगवान मा द्रश्टी अने वृत्ती लागी जाए पचि आ बाणों नी पीड़ा जें भिश्मने आ पीड़ा सतावती नथी तें जीव मात्रने आ पीड़ा सतावे नहीं येटले गता युधव्य था बद्धी पीड़ा जती रही भिश्मने अने तुष्टाव जन्यम विश्रुजन जनार्दनम कौनी स्तुती करी भिश्मने जनार्दनम जनार्दन ने स्तवन करवाला गया जनार्दन निस्तुती करवाला गया अहिए भगवान ने जनार्दन कया जनार्दन नो अर्थसो विश्रुजन जनार्दनम एनु तात्परिये के जनयती निख खिलम जगत जनयती संसारं मायाम जनाम अर्दयती ती जनार्दनाः आपणी माया ने आपणा संसार ने द्वस्त करी दे, नष्ट करी दे, एवा भगवान, एटले भगवान ने शुकया जनार्दन रोग थयो है तो रोग नी विरोधिल दवा लेवी पड़े तो रोग मठे ने, रोग ने पोशे ते वी दवा लेवाए, रोग ने नष्ट करे ते वी दवा लेवाए तो संसार अने माया नी आसकती ते आपनों रोग छे अने भगवान मा चित जोड़ू ते एमा थी आ रोग मा थी मुक्त थवानी दवा छे विश्रु जन जनार्दनम इटले भगवान जनार्दन नी अंदर चित जोड़ी दिधू जनार्दन इटले जे माया थी मुक्त करावे एने केवाई जा नार्दन अने भीष्व महाराजे अंतिम अवस्थामा अग्यार श्लोकमा भगवान निस्तुती करी एमा एक श्लोकमा बुद्धीनु अत्वा आत्मानु समर्पण छे एक श्लोकमा सर्वस्वनु समर्पण छे पछी रहा नौ श्लोकों नौ श्लोकों मा रती छे रती अटले प्रतिक्षन भगवान मा व्रुद्धी पाम्तो भाव एने केवाई रती तो एक श्लोकमा बुद्धी अत्वा आत्माना समर्पण नी भीष्माई वाद करी अन्तिम श्लोक मां सर्वस्व समर्पण नी भीश्मय वात करी अने वच्चे ना नव श्लोक छे एमा भगवान रत्य भीश्मय रती एटले भगवान मां प्रतीक्षन वृद्धी पामता भावनु निरूपण करी आरिते अज्यार स्लोक मां भीश्म महराज स्तुती करें पर श्तुती नी खास्य तेंछे के नव स्लोक मां रती अथ्वा रती नो अर्थ वाचक शब्द आवे काणके नव वखत भिश्म रती करे जे भगवान माने, बेवखत भगवान भिश्म मा रती करे जे कई-कई बेवकत रती करी भगवाने, एक तो भिश्मनी प्रतिग्णाने सत्य करवा माटे रतनू पईडू लई ने सामे चाले ने भिश्मनी निकट गया ए भगवाननी रती अने बिजी रती कई अंतिम अवस्था मा भिश्म हता त्यारे भगवान स्वयम भिश्मनी दर्शन आप्पा पधार्या ए भगवाननी रती आम अग्यार श्लोक मा बेवकत कौनी रती छे भगवाननी भक्त मा अने नौ श्लोक मा भक्तनी भगवान मा रती एरिते भिश्वा महराजे भगवान निस्तुति करी भिश्वा महराज भगवान निस्तुतिनों आरंब शेनाथी करे छे इती शब्द छे इती थी आरंब केम करे तेना जुदा जुदा भाव छे इती अव्याई छे अने अव्याई कोने केवाए जेने कोईपण अवस्थामा विभक्ति के प्रत्याई न लागे दरेक अवस्थामा एक सर्खु स्वरूप्रे एवा शब्दने सुकेवाए अव्याई इती अव्याई छे एनामा कोई विक्रुती न थी आवती विभक्ति न थी लागती प्रत्याई लागतो न थी शुद्ध रुप्मा छे अने भगवान केवाँ छे तो विष्णु सहस्त्रमा भगवाननु नाम छे अव्यायप पुरुशस्शाक्षी क्षेत्रग्नोक्षर एवच्या आप खमाने थायों के जे अविनाशी छे जे अव्याई छे एवाँ भगवाननीह स्तुती करूश्यूश्यू तो भगवानने अनुरूप शब्द थी मारे स्तुती न आरंब करो जोी चे विश्मय है ही अव्याई थी भगवाननी स्तुती न आरंब करे Third time दो भिजुतात्या है इती हेतु ना अर्थमा वपराई छे। भीश्म ये जाने जीवन नो अंतिम हेतु प्रगट करे। एटले इती शब्द थी स्तुती नो आरंब करे। इती शब्दनु त्रिजु तात्परिय छे, इती एटले समुच्यईना अर्थमा। भीश्म क्या छे, अत्यार सुधियों जे जीवयों जेना प्रत्य निष्ठा राखी, मन, बुद्धी अने इंद्रियों आ बद्धानों समुच्यई करीने, बद्धों भेगू करीने तने समर्पीत करूँछू। इतला माटे पन इती शब्द थी स्तुती नो आरंब करे। इती आवे इतले समझवानू के पूरू थवानित यारी छे। तो जेना थी समाप्ती करवी जुए। तेना थी भीश्म इस तुती नो आरंब करे। कैम। तो केचे भीश्म ने थयू के अत्यार सुती हूँ जे कई जीव्यो ए बद्धानी प्रभुईयां इती करूँछू। समाप्ती करूँछू। अने तारी पासे आवूँछू त्यारे मारू नव जीवन शरू थाईचे। कारण के एक ना विसर्जन मा बिजानू सर्जन छे अने सर्जन मा विसर्जन छुपाई लूँछे। बीजने जमिन मा डाटो अने बीज जो पोते मटवानू विचारे नहीं। नाश पामवानी बीजनी तयारी न होई। तो बीज मा थी अंकुर फुटे। एकले बीज मा थी अंकुर नू विसर्जन करवू होई। तो शरत मात्र एकली के बीजने पोता नू अस्तित्व नश्ट करवू पड़े। एज अर्थमा भिश्म कैचे के अत्यार सुधी हूँ जिव्यो ए बधानी या इती थाई। समाप्ती थाई अने तारी पासे आऊँ छू त्यारे जाने महरो अंकुर फुटे। महरो नू जीवन सरू थाई। एटले इती थी स्तुतिनो भिश्म या आरंब करे। पांच मुतात्परिय इती मती ही। भिश्म केचे आप प्रमाणेनी मारी जे बुद्धी छे। ए बुद्धी लईने हूँ आवयो छू। जाने बुद्धीनी योग्यतावनो संग्रह करता हुए। बुद्धीना गुणोनू वर्णन करता हुएं। इती मति ही एकले आप प्रमाणेनी मारी बुद्धी ए लईने हुँ तारी पासे आउँ छो एटले स्तुति नारंभमा इती शब्द छे इती मति रुपकल्पिता वित्रुष्णा भगवती सात्वत पुंगवे विभुम्नी स्वसुखमु पगते क्वची द्विहर्तो प्रकृती मुपे युशियद्भवप्रवाह मती नो अर्थ चे मनन्शिल बुद्धी बने त्यारे बुद्धी ने मती के वाए बिष्पम क्या जेवी त्यby बुद्धी नथी ळावयो मनन् करी करीने विचारी विचारी ने परी पक्व थाईली他 ने समर्पण कराए तेवी योग्य बनेली बुद्धी यह डिती मती मनन शिल बुद्धी एने केवाई मती अने केचे प्रभु आवी बुद्धी लईने हुँ तारी पासे आवे उछु पड़ एकली मनन शिल न थी ने तो गणा मनन तो बहु करता होई ग्रंथो तो बहु माचता होई पाण तुरुष्णा वाड़ी बुद्धी होई बेवस्तु साथे चाले मनन चाले पठं चाले औने सांसारिक पदार्थो प्रत्यनु आकरशन पण चाले भिश्म क्याँ चे मारी बुद्ध्ये विन थी कि वी जे वित्रूष्णा वित्रूष्णा इटले संसार नी इच्छावो थी मुक्त बनेली संसार ने आकांग शाओ थी मुक्त थाईली बुद्धी आने फलेच्छाविनानी बुद्धी यहने पण केवाई वित्रुष्णा इतले निर्मल मती प्रभु उपकल्पिता तारामा स्थापित करी छे अवे अनो एक भावे छे के बिश्म महाराज भगवान ने हाथ जोड़ी ने अंतिम वस्था मा केछे के हे प्रभु हूं आ संसार छोड़ी ने जई रयो छू त्यारे मने एक चिंता सतावे छे भगवान केजे दादा तमने कई चिंता बिश्म केजे माबापने सौथी मोटा मा मोटी चिंता होए तो कौनी होए संतानों ने अने संतानों मापण जो दिक्री होए तेनी चिंता तो वधारे जोए ने अने दिक्री मापण विशेश चिंता कौनी था लगन योग्य जहनी अवस्था थई होए चता जहना लगन न थया होए तो अमारा गया पची आ दिक्री नूँ शुथ से एवी चिन्ता माबापने सव थी वधारे सतावे भिश्म केचे प्रभु आ जगत छोड़ी नूँ जही दयो चु त्यारे मारा मन्नी पणावी मुझ्वन चे भगवान केच मारे एक दिक्री छे एना मागणो बाप गणो भाई गणो भंड़ु गणो जहे कई गणो ते हूँ छु ए दिक्री नी लगन योग्य अवस्था थाई गई छे परणावा योग्य एनी उम्मर छे अने एने परणाव्या विना आ जगत छोड़वानी ख्षन आवी त्यारे मारी आ दिक्री नुँ शू थसे एनी मने चिंता सतावे छे भगवान कैचे दादा भिष्म तमे तो नईष्ठिक ब्रह्मचारी छो तमे तो लगन ज़ करया नथी तो तमारे दिक्री आवी क्या थी भिष्म क्या जे प्रभो हुँ जे दिक्री निवाद करू छू ते कोई पंच भावतिक शरीर वाडी दिक्री निवाद करतो नथी मारी दिक्री येटले कई इती मतिरूप कल्पिता वित्रुष्णा भगवति सात्वत पुंगवे विभुम्नी मारी बुद्धी रुपी दिक्री में हजू सुधी कोईने परणावी नथी आपड़ू एना थी उल्टू छे आपड़ क्वणा बाढ लगना करिये चे जानो छो आपड़ी बुद्धी रुपी दिक्री ना आपड़ लगना करी देए चे बाढ लगने इतले परी पकवता विना कोईनी साते सगाई बुद्धी नी करी देवी करिये जे ने वो क्यारेक आपणने जीवन मा लागे जे संपत्ति जेवो मुरत्यों कोई नहीं इटले बुद्धी ने जोड़े परणावी दीए क्यारेक आपणने लागे जेके सत्ता जेवो मुरत्यों कोई नहीं तो एनी साथे बुद्धी ने परणावी दिये छे क्यारेक आपणने लागे छे कि पद जेवो मुरत्यों कोई नहीं तो एनी साथे बुद्धी ने परणावी है क्यारेक लागे प्रतिष्था जेवो मुरत्यों नहीं तो एनी साथे परणावी है आहू बदू करवू ये बाल लगन बुद्धीना अने भगवान साथे बुद्धीने परिणाव योग्य व्यवस्था दिक्रीना लगन नी इतले भीष्वा महाराज केचे हुँ जवचुने दिक्रीनी लगन योग्य वस्था छे इतले मने एकच चिंता छे के महारा गया पच संबोधन करे थे भीष्वा स्टूती करता साथ्वत पुंगवे अने विभुमनि भीष्वा के वा थे भरत पुंगव अने भगवान के वा थे साथ्वत पुंगव। पुंगव। इतले श्रेष्ठ। पांडु वंश ना मूढ पूरुष्चे भरत महाराज। इतले पांडु वंश नू नामांतर छे भरत वंश। यहां भक्तो प्रगट्थ आहता। इतले भरत पुंगव। इतले भरत वंश मा जन्मेलाव। मा श्रेष्ठ अर्थ छे साथ ऐले भक्त अने साथ्वत इतले यादव, यादव वंश cak Pattern नाम चे में RICHARDFr dha और सात्वत वंश मा माई शृत आप दा सरे स्वेंश्थ मेंग साथ पुंगव न अर्थ वंश संबाधन भगवान न करिए विभूमि विभुमनी विभुमा इटले शुक तो केचे विभुमा नो अर्थ छे अक्षर ब्रह्मती पण जे पर तत्व होई इव तत्व एने शुकेवाई विभुमा भगवान हिवा छे इटले भगवान ने विभुमनी कया हे प्रभु तमारामा मारी बुद्धी लागे बिश्वमा महराज स्तुति करता केचे त्यारे भगवान केचे के दादा वस्तारी हो तो एम मनाए के चार छोकरा हता एमां थी बे परणाव्या अने बे बाकी रही गया पड़ तमें वस्तारी तो छोने ये कद दिकरी छता बाकी रही गया बिजो अकाडे नानी उम्मर मां मृत्यू थाय तो एम मनाए के पचास वरस नी उम्मर मां गुजरी गया छोकराओ नाना हता एटले परणावानू रही गया पड़ तमें केटलू गदू लाबू जीव्या बिश्मनी लगभग उम्मर महा भारत नू युद्ध थायू त्यारे एक सोने अधार वरस नी आसपास नी हती केटली एक सोने अधार वरस नी अने सैनापती थाया उम्मर है एक सोने अधार वरसे सैनापती थवा नी हाम राखे एने भगवान दर्शन आपपा दोड़ता आवे पचीस वरस नी उम्मर महा उसू करू ने महारा थी तो नहीं थाय ने उतो थाक्यो ने उतो कंटार्यो एने भगवान नी मदद मड़े नहीं भगवान केचे के लाबू तो में जीव्या वस्तारी छो नहीं एक मात्र दिक्री आटलू लाबू जीवन चता एक दिक्री नहीं परणावी शक्या नहीं तो तमें अत्यार सुधी कर्यूशू केचे प्रभू साचु कव आटलू लाबू जीवन मने मड़ियू ए वाद तमारी साची पड़ मारू अक्खु जीवन सेमा पूरू थयू जानो छो मुरत्यो सोध्वामा मारू जीवन पूरू थयू अओध दो आ मुरत्यो सारों ने और खोटों ने एमा ने मारू जीवन पूरू थयू ज भगवान कहेजे तमने ग्मयो केवो छे तो मुरत्यों तमारो त्रिभुवनकमनम् तमालवर्णव। रविकरगव। रवरांबरम् दधाने। वपुरलककुलावृता ननाब्य। विजयसके रतिरस्तुमे नवध्या। कैसे प्रभु जो दिकरी ने तो पोता नी जनाती नो सुन्दर वर होय। तो ये वर नी ये लागे। जयारे में मुरत्यों सोजो छे के वो छे त्रिभुवनकमनम् त्रणे भुवनमा एना जे वो सुन्दर कोई न थी। ये करते। विजो अर्थ त्रिभुवन सुन्दर एटले त्रण प्रकारती जे सुन्दर। त्रण प्रकारती सुन्दर एटले स्वरूप थी सुन्दर। श्वभाव थी सुन्दर औने लिला थी सुन्दर आ त्रण्नो संयोग भगवान सिवाई कोई नामा ना हो स्वरूप नी सुन्दर तानो, स्वभाव नी सुन्दर तानो औने लिला अथ्वा क्रिया नी सुन्दर तानो ये तो भगवान मा जोवा मड़े नहीं तो स्वरूप तो बहुत सरस्वाइब शाक्षात नाराइण जिए पन पुछो का अभ्यास किटलो करें तो केजे फाइनल पास अवे अत्यारे फाइनल थाया होई तो एनी किम्मत खरी भणयाई बहु होई स्वरूप बहु सरस्वाइब पुछो करो जो किटली उम्मर था ही तो केजे छत्रीश नहीं सू करो जो नौकरी के धंदो तो केजे जू नक्की नथी करें विचारू छू सू करू अला छत्रीश स्वरा सुधी तो ते नक्की नधी करिऊ तो नक्की क्यारे करीश अने प्रवरुत्त क्यारे करीश यह नहीं त्रिभुवन कमनम नो अर्थ छे स्वरूप थी सुन्दर स्वभाव थी सुन्दर अने लिला थी सुन्दर त्रणे दी ते सुन्दर अने त्रिभुवन कमनम तम तमाल वरणम तमाल नू वरिक्ष श्याम वरण Punkte गए C इतले श्याम वर्ण अद्भुत छे, श्याम वर्ण मा कुरुपा करवानो स्वभाव छे मेग नो वर्ण केवो? श्याम वरुष्टी करी ने कुरुपा करे पची सुरुंगार रस्ना नायक नो वर्ण पण केवो मानवाम आवयो छे? श्याम द्रश्टी करीने कुरूपा करे भगवान भक्त नो स्विकार करीने कुरूपा करे भगवान नो वर्ण पन के वो श्याम तमाल वर्ण तमाल व्रुक्ष जे वो भगवान नो श्याम वर्ण छे तमाल वर्ण एटले आत्म सौंदरियमा ज्नान ने शिल बनने जुआए भगवान नू आत्मसोंदर्यमा ज्णान ने शील अध्भुत छे एवो मुरत्यों में जो यो छे इतले मारी दिक्रीदें कम से तमाल वर्ण तमाल वर्ण इतले श्याम वर्ण नू बिजुतात परिये छे जें बद्धा रंगों नू संयो जनकरता वर्ण बने छे श्याम एम जिवन्ना बद्धा प्रवाह जेना मा एक रूप थाई गया एवा भगवान इटले भगवान नू वर्ण के ओ छे श्याम त्रिबुवन कमानं तमाल वर्ण वर्ण रविकर गउर वरांबरं दधाने वपुरलक कुला व्रुतान नाब्याउं विजय सके रतिरास्तुमे नवद्याम ये मुरत्याय वस्त्र के ओ धारण करियू छे रविकर गउरव रांबरं दश अक्षर नू आपितांबर छे भागवत ना अधार हजार स्लोको मा लगभग भगवान ना वस्त्र के पितांबर माटे 85 शब्द आवेला छे पितांबर अथवा पितांबर ना अर्थ ना बोधक किटला शब्दों छे 85 अहिया दश अक्षर नू पितांबर भगवाने पेरियू छे गणजो रविकर गउरव रांबरं दश अक्षर तो आपितांबर अटले शो पहलो तेनो सिधो अर्थ रवि अटले सूर्य कर अटले किरण प्रातकालिन सूर्यना कीरणो लालाश पड़ता सोनेरी होई पीडा होई एवो लालाश मिश्रित पीडू पितांबर भगवाने धारण करियू छे एटले रविकर गउरव रांबरं बिजु तात पर यह ये छे तो पितांबर भगवाने बे छे इटले एटले और पितांबर भगवाने बे छे एक मायात्मक पितामबर आवरण आड़ू आवे आ मायानू भगवान ना वास्तविक दर्शन जीवने थाई नी अने बिजू वेदात्मक पितामबर भागवत ना बारमा स्कंदमा लख्यू छे वास चंदो मयम पितम वेद छेने एशू छे भगवान नू वस्त्र छे पितामबर छे इटले पितामबर केता माया अने पितामबर केता वेद पितामबर भगवाने धारण करिए न दर्शावेद नाझ करिदाSON एट कर न्यकि का desserts कारण तो केछे के ज्नान थी भगवान नी प्राप्ति थाए माया रूपी पितांबर माठवाई ये तो भगवान ना वास्तविक दर्शन थाए नहीं एटले वेदात्मक पितांबर एटले आरिते दस अक्सर नव पितांबर पहरेलू छे मुरत्याय भिश्म केचे रवीकर गवर राम बरम दधाने वपूर अलक कुला वृता ननाप जयूं विजय सक्खे रतिरस्तुमे नवद्या पची ये मुरत्यानू मुख मंडलनी शोभा के वी छे नू मुख के वुझे अलक कुला वृता ना आननाप जयू एनो सिधो अर्थ छे मस्तक ना वाकोड या केश ठी जेना मुख नी शोभा वधी रही छे एकेश नी लटो जेना मुख मंडल उपर आवृत्त छे येने केवाई वपू रलक कुला वृता आननाप जयू केश ना समुह थी छवाईला मुख कमण वाळा पड़ेनो विशेश अर्थ छे अलम परिपूर्णं कम आत्म सूखं येशू ते अलकाहा तेशाम कुलाई ही आवृतं आननाप जयू यस्यू अलम एटले परिपूर्णा जयना मुख मंडल उपर जिवनना प्रत्येक सुख परिपूर्ण ताथी प्रगट थया छे इटले अलक एवा संतो योगियो सिद्धो भक्तो महापुरुषो जयने भगवाने मस्तक उपर स्थाना प्युजे केश ना रुपमा एवा भगवदि जयना मस्तक ना केश बन्या छे अने एकेश थी जयनू मुख मंडल शोभाय मान छे अलक कुल वृत आननाप जम अने अथवा भगवानना सर्व अंगो आननंद माथी उत्पन्न थाई छे भगवानना बद्धा जंग केवा छे आननंद रुप छे अने माटे ते ककुल छे अ आवरुतं आननाप जम अत्यंत आननंद मैं श्री अंगो थी शोब्ता मुख कमल वाला सत्व परिपूर्ण सात्विक भगवानना स्वरुप नू आशलूक मा निरूपन छे इटले अलक कुल वृत आननाप जम एवा भगवान मा मारे रती थाई भीश्मके छे पन भगवान ने यासू करें विजय सखे रती रस्त में नवद्य भगवानने विजय सखे उसंबोधन कर्यूकर सिधु भगवान नाम ना लिदू, परोक्ष भगवान नाम लिदू आ। विजय सखा इटले कौण भगवान। पड़ भगवान नाम विजय सखा क्यें पड़ू। विजय इटले अर्जुन। जेने जीवनमा प्रत्यक युद्धमा विजयी मड़योत। कोई दाड़ो हार्योनोत। इटले अर्जुन महाराज नाम सुआतू विजयी। अने विजयी ना सखा कौण क्रुष्णा। इटले विजये सखे नो अर्थ छे भगवान पड़ सिधु नाम ना लिदो ने परोक्ष नाम केम लिदो भिश्मा ने थयो के मारी बुद्धी रुपी दिक्री नी अत्यारे मुगधा अवस्था छे। मुगधा अवस्था इटले सर्माण अवस्था। इटले संकुछ थाईने। जुना जमानामा मर्यादा बव हती त्यारे सूथ हतू। वर कन्या एक बीजाने जोईने एक बीजाने पसंद करेवी परंपरा नो तीती वखते। कुटूंब मा को काका थठा हुए। एवा काका कोक ना त्यां लगन प्रसंग माँ जाए ने भत्री जाने आमाटे कोक योग्यो कन्या जोवए। तो ये बारो बार बार बाप ने प्रसंग यह थो ने वरण राजयानु आववानु हफिव तो वर्राजया जे रूम मा बेठा हौँ ए रूम मा कण्या थी प्रवेष्कराए नहीं, कण्या आवेद नहीं है पड़ यहीं मुख्धा अवस्थाहे संकोच होए चता वर्ने जोवानी लालसा पण होए तो एक अन्या वर्राजा जे रूम मा बेठा हो ए रूम मा ना आवे पन वर्राजा वाड़ा रूम ना भारी बारना बिजा जे जे रूमों मा पड़ता होए ए रूमा मा आटा भेरा मारे और अलब जलब वर्नी जांखी करी यह भीश्म केजे मारी बुद्धी रुपी दिक्रीनी आवी मुगधा अवस्था चे एक ले सिधु नाम बोलता संकोच थे एकले संकोच थे एकले भगवान ने सिधो उच्चार न करता सुखेज विजय शक्खे एकले एवा अरजुन नामित्र मा मारी बुद्धी लागओ मा आमायवद मां प्रसंंग छे, राम लक्षमन ने सिता जी जारे वन गम्न करता हता, त्यारे वन नी भिलास्तरियो, सिता जी नै पूछे के आप हो महपूरुषों छे, है एमा थी तमारा घर वाळा अकोन श्याम श्वारूप छे ते के गाउयरा श्वारूप छे ते एटली सिताजी राम जी नी सिधी ओडखन ना आपता परोक्ष ओडखन आपता सु केता आग गउर स्वरुप वाड़ा छे ने ए मारा दियर छे आउ के एटली राम नी आपो आप ओडखन थी जाए एवा आशै थी भीश्म महाराजे कयो विजय शखे रति रस्तु में नवद्या एवा विजय ना सखा भगवान स्री कृष्टनमा मारी बुध्धी लागो भगवान के जे के आओ मुरत्यों तमे सोद्यों तमने गमे जे तमारी दिकरी ने गमे जे के नहीं भीश्मै इस पश्टता करी हती महाराज दिक्री ने तो पोता नी ग्नाति नो सुन्दर वर हो तो ये वरणिय लागे जारे में तो आवो अध्भुत मुरत्यों त्रणे भुवनमा एनी बराबरी करी शके कि ये वो कोई मुरत्यों नथी कि ये टले महारी दिक्री ने गम से भगवान कैचे तुमारा एक काम करो तुमें सु काम करो तो प्रभु केचे के दादा भिश्म ए मुरत्यानू नाम ठाम सर्णामू ठेकाणू आ बदू तम्हें अमने लखावी दो यटले तमारा गया पछी ए तमारी दिक्री ने ए मुरत्या साथे परणावानी जवाबदारी अमारी भगवान केछे प्रभु पहला तो मने एक हो के सरनामु कौनु अपाए जे आखो थी दूर होये नुँ सरनामु अपाए पड़ मारी दिकरी नों मुरत्य तो बिलकुल मारी आखोनी सामे उभोज यह पछिओ एक इनूं किवीरी त्या सर नाम हो आप भगवान केचे एकले हे दयदा तमें मारी वाद करो जो हूं तमारी दिकरीनों मुरत्य ओछू बिश्म केचे हाँ प्रभू तमेज मारी दिक्री ना मुरति आजो भगवान केचे तो पहला एचोखवट करो तमारे तमारी दिक्री मारी जोड़े परणावी हती तो मारा पक्ष्मा केम ना उभा रहे औने कवरो मा केम उभा रहे भीश्म केचे जोव प्रभू, तमारा पक्ष्मा हुँ उबो होत, तो मने जेमना मोधा जोवा गमता नथी, इवा कवरो ना मोडा मारे छली क्षण सुधी जोवा पड़त, पण हुँ कवरो मा उबो हतो, परिणा में मने अंतिम क्षण सुधी तमारा दर्शन थया, इटले भारेवानो भीश्मा केचे मारो, आसे तो तमारा दर्शन करवानो हतो, तमारी सामे लड़वानो हतो नहीं, अवे रवात रही बाणो केम चलाव्या, तो केचे प्रभू, आ शरीरे अन्न खादू हतो कवरोवन, इटले शरीर क्वानू रूणी हतो, कवरोवन, पण आत्मा तमारो रूणी हतो, इटले शरीर थी हूँ, कवरोवन रूण चुकाउतो हतो, पण आत्मा तो में तमनेज समर्पीत करयो हतो, भगवान केचे बिश्मत तमने व्यावारनी खबर छेने, दिकरीनी सगाई करवी हो, तो वेवईने लगन पेला किटला बदा साचवा पड़े इत्यास मां भणवा मां आउतू हतो, के भारत मां जारे गुप्त वंशनू शासन हतो, त्यारे भारत नो केवो यूग हतो, तो क्याचे सुवर्ण यूग हतो, एम वेवई मांटे पन सुवर्ण यूग आवे, वेवई मांटे सुवर्ण यूग कईो, जानो छो, दिकरीनी स लगई थी या इत्यार्थी शरू करी ने लगन न थाए एनी वच्चे नो जे गाड़ों ते दिक्राना बाप माटे इटले के विवई माटे सुवर्ण युक्यवाए आ गाड़ा माँ विवई विवई ने बहु साच्वे कोग लगन प्रसंग माँ विवई जमवा बेठावा प्रसंग आबाजू चालतो होई पन बेवेवई प्रसंग पुरो था त्यासुदी खुणा मा उभारे ने गुस्पूस गुस्पूस वातो करे प्रसंग पते पड़ेमनी वातो पूर्पूर खुटे नी आपड़े शरीर ने लुछवा माटे जुनो रुमाल चलावी लई ये पड़ दिक्राना बाप आपड़े तया वेवई आवे तो एमना माटे नवो नक्कोर रुमाल खड़वो पड़े आपड़े गादला उपर जुनी चादर चाले पड़ वेवई आवे होई तो कोरी कट चादर पाथर वी पड़े भगवान केजे आमानू तो तमें कशु मारा माटे करियू नथी नवो रुमाल नथी आप यो कोरी चादर पाथरी नथी मने प्रेम भरी वातो खुणामा पुरतिया चो तो केजे प्रभु आ बद्धो शरिर्थिय भी नहीं हतो बाकी चित्त तो तमारा मां जूडेलू हतो इटले मारे मारी बुद्धी तमने परणावी चे युधि तूरगर जो विधुम्र विश्वाक्त क्वचो लुलित श्राम वार्य लंकृतास्ये मामा नि कवचे स्तु क्रुष्ण आत्मा तमे केवाच हो प्रभु तो के जे युधि तूरगर जो विधुम्र रहा एनू तात पर ये शू हो तो के जे तूरग इटले सूरिय और तूरग इटले अगनी एवा एना अर्थ थाई जे अने रजो विधुम्र एटले सकाम उपासना थी यगन यागा दी थी पण केवी सकाम फड़नी अपिक्षाथी करेला एव्या यगन यागा दी थी अने एवी सकाम उपासना थी विशेश दूसर एटले के बुखरा बनेला उपासको एवो तूरग नो अगनी अर्थ करिये तो एवो भाव थाए शूर्य एटले अगनी अने तूरग नो बिजो अर्थ छे तै तरी या ब्रह्मन नी अंदर लख्यू छे के अगनी अश्व छे वायू समीधा छे अने शूर्य अश्व छे देवताओ वडे देवताओनो रत तैयार थाई छे एटले आवा उपासको ज पारी बुद्धी लागो आगवान ना राजस्वरूपनु भिश्म महाराज वर्नान करें जाए अगन्हाश्लोक मा अपनी जोयू ते भगवान नु राजस सात्विक स्वरूपनु वर्ण चे पेल्ला श्लोक मा जोयू ते सुद्ध सात्विक सात्विक स्वरूपनु भगवान वर्ण चे युदि तूरगर जो विधुम्र विश्वाक क्वच लूलित श्रम वार्य लंकृताश्य विश्वक नो अर्थ चे विश्वक कम एशाम विश्वक आहा इटले ब्रह्म अने तेशांच तेवो ना समुदाए ब्रह्म शीव वगेरे नो समुदाए और ने तेन तेसेंच त्यांच समुदाए नी साथे लुलीत आहां मिलीत आहां इतले मडेला एवा श्रम वारिना श्रम वारिना इतले गंगाजी आवा गंगाजीतले श्रम वारिणा गंगाजल्थी अलंकृताहा अलंकृत बनेला ब्रह्मा शिव वगे याश्य अस्य जेना मूखमा निवास करेजे ब्रह्मा शिव वगेरे एवा भग्वान मा मारी मती मारी बुधी स्थीर थाव युदि तूर गर जो विधुम्र विश्वाक्त क्वचा लोलित श्रम वार्य लंकृतास्ये मम निशीत शरैर विभिध्यमान निशीत शरैर विभिध्यमान एनू तात पर यशू वेद ना वाक्योनो विप्रीत अर्थ करी आगादीनु खंडन करनारा कुतरक वादियोना बाणो थी वेद रुपी त्वचा जेमनी भेदाई रही छे एवो आ विशिष्ट अर्थ चे अने प्रती पक्षना युद्धाओना बाणना प्रहार थी भगवानना श्रीयंग नी त्वचा भेदाई रही छे एएनो शब्दार्थ चे तो आ बाणो थी वेद रुपी त्वचा जेनी भेदाई रही छे पण विलसत कवचे वेदोनो साचो अर्थ करी वेदनू रक्षन करनारा तत्व वित्ताओना वाक्यरुपी कवज थी जेनू भगवाननू श्रीयंग शोभाय मान छे एवा भगवान मा मारी बुद्धी स्थीर्थाओ सपदी सक्किवचो निशम्यमध्ये सपदी एटले अव्याई छे सपदी विना विलंबे तातकालिक जराय विलंब नहीं पन क्यारे तो महा भारतना युद्धना आरंभना प्रसंगनू भीष्म माराज स्मरण करेशे केचे प्रभू महा भारतनू युद्धनो आरंभ हतो लड़वानी तैयारी थता पहला कुर अर्जु ने कईयो के प्रभू हुँ लड़ू येना पेला एक मारी विननती छे बन्ने सैन्यनी वच्चे मारा रतने उभो राखू हुँ जो कौन मारा पक्षे लड़वा मा छे औने कौन मारी सामे लड़वा ततपर छे अटलूच कईयो तू खाली उभो राखवानू कई अर्जु ने पन सपदी तेज क्षणे सेवक धर्म जाने के उतक्रुष्ट रिते बजावता हुँ एम अर्जु ने मात्रा अटलू कईयो औने तेज क्षणे इटले सपदी तर तज बन्ने सैन्यनी वच्चे रथने उभो राखू हुँ उभो राखवानू कईयो तो थाण आप्पानू शरू करिऊ आप भीष्म छे आप कर्ण छे आ द्रोन छे आ शकुनी छे आ श्वत्थ्वत्धा मा छे आ दुर्युदHAN जे क्या मर्जुन माहराज नुता ऊरकता आरे भागवान ऊड़कता हाताा एदिना करता अर्जुन आभधाने वदारे निकटता धी काण के भगवान तो वेवाई पक्ष ना हाता कवरो ना अर्जुन के छे भीश्म के छे प्रभू तमें मात्र ओडखान नता आपता शू करता हाता तो के छे स्थितवति परसैनी कायु रक्षना रुतवति पार्थ सके रतीर मामास्तु तमें ओडखान मात्र नता आपता पन ओडखान आपीने पर एटले सत्रु पक्षना सेना नायको हता यहमने द्रश्टी मात्र थी अवलोकन मात्र थी यहमनु ओज बल प्रभाव औने अर्जुन महराज भगवान ना उपकारों नुश्मरण करे थे त्या भगवान ने सुक्या छे आयूर मनाव सीचत द्रुसा सह ओज आर्चत द्रश्टी मात्र थी जैने कवरवन आयुश्य ओज आ बदानु हरण करी लिधू इटले भगवान ने कहो कि अर्जुन आमने तो आशू करवानु जातो सब छे तारे खाली अगनी सहुस्कार करवानु पुण्यकारिय करवानु बाकी तो मैं द्रश्टी थी आमने मारी दिदेला छे केवी रिते एक स्वनो बल्ब होई चालू अने स्वना बल्बनी बाजुमाँ जीरो नो बल्ब करो तो स्वना प्रकास आगण जीरो नो प्रकास अलग अनुभवाई खरो सुथाए स्वना बल्ब माज जीरो ना प्रकास विलिन थी आए एम जा भगवत तेज उभुरयू त्या भीष्मकर्णना जे नाना मोटा तेज हता ते भगवत तेज मां विलिन थी गया आयूर मनाव सीच द्रुसा सह आर्चत अने भगवान के छे अहम त्वा सर्व पाप भ्यो मोक्ष इश्यामी माशुच इटले कई भगवाने गीता जी मैंने सत्य करिए के जो आब अधन मारी नाख्या इतले तने मारवानू पाप लाक्षे नहीं बद्दा पाप्ति तने मुक्त करिए स्थारे तो अगनी समस्कार करवाना चे के वू करिए अर्जुन माटे एक सैनी खतो एने को के पूछिव बिजा सैनी के के सत्रू पक्ष नी चड़ाई थाई त्यारे ते किटला सैनी को ना माथा काप्या के जे माथा तो नथी काप्या पण 20 सैनी को ना पक काप्या अला पक के वीरी ते काप् प्रती पक्षनु ओज आयुष्यने बढ़ हरण करे लिदू छे एवा भगवान मामारी मती स्थीर्थाव व्यवहित प्रुतना मुखं निरिक्ष्या स्वजानवदाद्वि मुखष्या दोश बुध्या व्यवहित प्रुतना एटलेद व्योहमा गुठवाईली सेना सामे ग गोठवाईली सेना एवाद भिन भिन अर्थ चेना व्यवहित प्रुतना मुखं निरिक्ष्या और ज्या आ सैन्यने जोयू अर्जुन महराजे सामे लड़वा माटे ततपर थाईला त्यारे शू कर्यू स्वजन वधाद वी मुखष्या दोश बुद्या मोहुत पन्न थे अर्जुन ने तो भगवान एने समझणा पी उपदेश आपयो अर्जुन आकई द्रवपदीन अपमान करिव कवरो येटले बल्लो मालवा माटे नू के वेरनी वसुलात करवा माटे नू युद्ध न थी हस्तिना पुर्णि गादी जती रे येटले पाची मिडवा माटे नू पन युद्ध न थी औने जो आवा क्षुलक कारणों माटे युद्ध हो तो कुरुष्ण तेमा उभारे नही तो पच या युद्ध से नू अतु क्या जे प्रुथ्वी देह चे औने कवरो देह प्र गुम्डा उपर नस्तर मुकी अने पस अने मलिंता काडी नाखे अने देह ने तंदु रस्त बनावे एम तारे ततश्ट वैद्य बनी अने आ गुम्डा उनू नस्तर मुकवानू छे कई द्रवपदी नी लाज गई ने एनो बदलो वाडवा माटे नू आ युद्ध न थी हस्तिना पूर्णी गादी माटे नू युद्ध न थी अने आवा क्षुलक युद्ध होय तो कुष्ण एमा सार्थी बने पड़ने व्यवहित प्रुतना मुखं निरिक्ष्या स्वजन वधाद्वी मुखस्य दोश बुद्ध्या कुमति महरदात्म विद्ययाय स्चरण र अवे भगवान नी भक्तवत सलता के वियत भुच्छे एनू निरूपण करता युद्धना एक प्रसंग नू स्मरण कर्यू स्वनिगम पहायमात प्रतिग्णा मृतम अधिकार्तुम अवपलोतो रथस्थाह दृत रथ चरण अभ्यया चलत गूर हरी दिवहां तुई भंगतो तरियाह महा भारतना युद्धना अरंब पूर्वे भगवान पासे बेजन मदत लिवा गया एक हता अर्जुन महाराज बिजा हता दुर्योधन भगवान शयन करता हता सुता हता युद्धिष्ठिर अहंकारी हतो दुर्योधन अहंकारी हतो इटले भगवान पासे मदत लिवा गयो तो सिद्धो भगवान सुता हता इमना मस्तक पासे गुठवाय अर्जुन महाराज पर बेठा, बन्ये नो छत्कार करे, उनिए बहगवान केचे केम आववू थायू, केचे के हमारी तमारी मदद जुईये चे, अमें लड़ु करवाना चे आमा तमारी मदद जुईये चे, भगवान के चे मुँँ मदद करू, पन्यारी शरत छे प्रमाणे मदद कर Hoo ho Hoxhu प्रभु क्या चे जयने मारा शैन्यperform ्जरूर हसे एने मुं शैन्य अपिस मार ंसी लड़के जयने मारी जरूर हसे एना पक्षे हुन उभोरेश मपन दुर्योधन हुं मात्र उभोरेश हातमाश ास्त्रधारण करेश नहीं, तुकी द्रश्टी नो दुरियोधन एने विचारियो आतो युद्धमा मदत मागवा आवे उचो त्यातो लड़वानी जरूर छे वातो करवानी जरूर नथी भगवान ने केछे दुरियोधन प्रभु मारे तमारा सैन्यनी जरूर छे तमारी जरूर नथी भगवान के भले मारू सइन्य तूली जै। अर्जुन महाराज कहते अर्जुन माराज के से प्रभू तमेक खाली हाते मारा पक्षे हो वे वी छमने अपिक्ष घाले। केम तो केजे तमारा हाथ शस्त्रास्त्रती भरेला होत औने हुँ रण मेदान मा पढ़तो तो मने कया हाथ उभा करता पण हवे तमारा जारे खाली हाथ छे त्यारे युद्ध मेदान मा जारे जारे हुँ पड़ीश त्यारे तमारा हाथ मने उभा कर छे ये भगवान सार्थी बन्या अरजुन्दा और भिश्म कवरो ना सेनापति बन्या शिशूपालुनों वद करया पचिप्रभुनी प्रतिग्ना होती के हुँ श्रीकृष्णने हात्मा शस्त्रधारण करीश नहीं आ प्रतिग्णा जो येटले भिश्म ये सामी प्रतिग्णा करें, ज्या सुधी हुँ श्री कृष्णने हाथमा शस्त्रधारण न कराओ, त्या सुधी मारू नाम भिश्म नहीं, समर्थो नी प्रतिग्णा हती हां, प्रतिग्णा येटले वेदनु वचन, जेम वेदना वाक तो प्रतिग ना लिधा पची तेनु उलंगन कराय नहीं, लेता पेला सौ वार विचार करवाँ, और लिधा पची प्राण ना भोगे तेनु पालन करवाँ, आतो महापुरुषो निप्रतिग ना हती, समर्थो निए आपणा जेवी नहीं, आजे जगडो थाय, तो पची पड़ू जोव तो काल सवार ना देखू केचे, पड़ आटलू लाबू खेच्वानी जरूर सीचे सवार सोदील, नहीं तो के, अवे एनी जोड़े वाद करू तो उफाटी पड़ू केचे, आने बिजे दिवा से चानी लारी उपर बनने उभर इन कट पिता होई, आवी प्रतिग्णा नोती, आतो समर्थोनी प्रतिग्णा, लिए माह पूरुशोनी, भिष्म क्याचे प्रभू, स्वनिगम पहायमात प्रतिग्णा मृतम अधिकर्तुम अवपलुतो रधस्था तमारे मन तमारी प्रतिग्णा करता भक्तनी प्रतिग्णा वधारे महत्वनी छे मत प्रतिग्णाम अधिकम सत्यम करतुम तमारी प्रतिग्ना करता मारी प्रतिग्नाने सत्य करवा माटे शू कर्यू तमे तमारी प्रतिग्ना तोड़ी रथनू पईडू लईने तमे मारी सामे दोड़े भगवान क्या जे मैं क्या प्रतिग्ना तोड़ी हती में प्रतिग्ना शुकरियती हाथ मां शस्त्र धारण नहीं करूँ में शस्त्र क्या लिदू छे में तो रथनू पईडू लिदू छे बिश्म क्या छे प्रभू हवे हुँ तमारी वात्मा अववानू नती जो प्रहार माटे जेलो ते प्रहार नी क्षण मां शस्त्र बनी जाए पजी चक्र हाई तो ये शस्त्र और रथनू पईडू हाई तो ये शस्त्र एक रजवाडू अता नहीं दिवान अता नागर बाल कृष्ण नी सेवा करता पड़ इमनो नीयम एवो के भगवान नी सेवा करती वखते बिलकुल मौ उन्रे कोई नी जोड़े कसू बोले नहीं अवे आँ बाल कृष्ण ने स्नान करा उता था ये वखते राजा नो सेवक दोड़तो दोड़तो आवयो के थे आज चोर पकड़ायो छे ने इने सजा करवानी छे ते राजा ये पुछायो जग सू सजा करी अवे बोले तो नियम भंग थाए इटले इमने सू करिऊ बाल आम लटकावया अने आजमनी थी आम आम इशारो करो ठूकी ने किया बाल कृष्ण पना संकेत पूरता ते सूथ ही गया उपकरण बनी गया साधन बनी गया इवी रिते बले तमे रतनू पहिंडू लिदू पन मारा उपर प्रहार करवा माटे लिदू एटले तमे तमारी प निगम पहायमात प्रतिग्णा मृतम अधिकर्तो मावापलूतो रथस्थाह अने रथमा थी कुदको लगावी ने तो यहू के वू हुआ तो सूक्य पांच मी विभक्ति आवे रथात सह रथमा थी कुदको मारे पन यहू नथी शू लख्यू चे रथस्थाह इटले नो अ भगवान रथमा थी सिधो कुदको मारे ने रथनु पेड़ू लईने बिश्मन इसामे दोड़ा न थी पांड एक स्वरुप तो रथमा हतू अने यह स्वरुप मा थी कुदको लगाव नारू बिजू भगवान नू स्वरुप प्रगट थायू क्या माम करिऊ युद्धनी समापती थायी रोज तो युद्ध पते पची भगवान शू करे अर्जुन ने पेला उतारे रथमा थी पची भगवान उत्रे इटले अर्जुन ने आख खूज तू तू गमतू नहीं कारण के शिष्टा चारे ओछे के सार्थी रथमा थी नी मेचे उत्रे पड़ बंधवान उल्टू करता है पहला अर्जुन ने उतारता और पची रथमां थी पोते उतरता पड़ भगवान ने तो आफधी पश्टता थायी नी युद्ध समापत थे युद्ध भगवान और अर्जुन बनने एक साथे रथमा थी उत्रे अने रथ बड़ बड़ बाला क्यों के प्रभु आम कैम भगवान के अर्जु नवे तने समझाई जे रोज उतने पहला उतारतो तो रत्मा थी ये हुँ उत्री जवने तु रत्मा बैठवाए ने सत्रूप अक्षे कोई दिव्य अस्त्र नो प्रयोक करयो हो रत बालवा माठे रत नी साथे साथे तू पन बड़ी जाए इटले एक स्वरूप्थी हम्मेशां रत्मा रहतो हतो और बिजा स्वरूप्थी तारी साथे आउतो ह तो अत्यारे रतनु रक्षण करवानी भगवानी जवाबदारी हती एटले रतस्तह नो अर्थ छे रतस्तह सन एक स्वरूप्रथ महतो यह मां थी वीजु स्वरूप्थ भगवाने प्रगट करियो और यह रतनु पतिडूलैने भीश्व केचे मारी साम्यावया श्वनिगम भगवाने जक्छाए आवि प्रतिगना तोडी, तौह चलत गोहू प्रुथवी थर थर कापवा लागी। केम कापी पुरुथवी ने थयो के शाक्षात परमात्मा पोताना वचन नो भंग कर छे प्रतिग ना तोड़ से तो पुरुथवी क्या जसे ए विचार्थी पुरुथवी कापवा लागी भाईबित बनी त्यारे पुरुथवी ने आस्वासनाप पाशू करियू भगवाने गतोत तरी अहा भगवाननु जे उत्तरी अवस्त्र हतू ए दोड़या भगवान त्यारे उत्तरी अवस्त्र पड़ी गयू और पुरुथवी उपर फेलाई गयू जाने पोतानू उत्तरी अवस्त्र ओराडी ने पुरुथवी ने सांत्वनाप्यू ए पुरुथवी ज्या सुधी आप्रुथ्वी उपर एक संत छे एक वेदग्न विप्र छे और एक भगवदी भक्त छे त्या सुधी तारे चिंता करवानी जरोर नथी स्वानिगम अपहाया मात प्रतिग्न्या मृतम अधिकार तुम अवाप्लुतो रथस्थाहा दृत रथ चरण अभ्याया चलत गूर केवी रिते दोड्या हरी रिवा हंतु इभं इभेटले हाथी अने हरी एटले सिउं भीष्मा पोता ने शू केचे हाथी अने भगवान ने शू केचे सिउं हाथ जेम हाथी उपर सिंह धसी जाए तेम तमे मारा उपर धसी गया हाथी केम कया भीष्मने हाथी विशयान धतानु प्रतिक छे अने सिंह सूचे सैयमनु प्रतिक भीष्मा केचे हो तो विशयान धाथी जेवो हतो तमे सैयमी सिंह बनीने मारी उपर दोड्य हरी रिवा हंतु इभं गतु तरिया दोड्या खरा पण रथन पैडू हतु एनो प्रहार मारा उपर करियो नहीं शुदर्शन चक्र भगवान ना हाथमा नित्य निवास करे एटले भगवान नू नाम चे चक्र पाणी अने आ भिश्म उपर कुरुपा करवा भगवाने चक्रना बदले रथनू पैडू हात्मा धारण करियू एटले भगवाननू नाम पड़ियू रथांग पाणी रथांग पाणी एटले भगवान दोड़्या खर्या पड़ महारो वद करियू नहीं कैम वद करियू नहीं तो शुरूतिनू वचन छे इदम ब्रह्मा चक्षत्रंच उभयम ओधनम एनू तात पर ये ये छे के ब्रह्मन योद्धान एक्षत्रिय योद्धा ते ओधन एटले भात छे कौनो भात छे काड रुपी मुखनो एटले भिश्मा क्या जे उँ योद्धा हतो एटले उँ भात हतो अने तमे मारी सामे दोड़या एटले तमे काड रुपी मुख बन्या पड़ मारो भक्षन करियू नहीं मने आरोग्यू नहीं केम न आरोग्यो तो शास्त्रनी ये वी कि आगना चे के भोजन करती वखते भात जम्वा योग्य क्या बने अठेक ये न उपर गी पदराओ त्यारे नए तो भात अशुद्ध के आवाए जया सुदी भात उपर गीनुटिपू नाख नहीं त्या शुदी भात खावा योग्य बने नहीं बीश्मा के जह हूं तो भात हतो और तम्हें आरोगवाई दोड़या पन्हें पाछा फरी गया तो तस्योपरी मृत्यू उपसे चनम्म मृत्यू नामनू घीनोत। अने मृत्यु नामनु घीनोतु इटले प्रभु द्वाड़ा खरा आपण मारो वद करयो नहीं स्वनिगम पहा यमात प्रतिग्न्या मृतम अधिकर्तुम अवापलुतो रथस्था दृत चरण भ्यया चलत गूर हरी दिवाहं तुई भंगतो तरिया अवे भगवान ने स्वरूपनू माधुरिय के उचे आतो भगवाननी भक्तवत सलता बतावी अवे भगवाननू स्वरूप माधुरिया ललित गति विलास वल्गुहास प्रणय निरीक्षण कल्पितो रुमाना हा कृत मनु कृत वत्य उन्मदांधा प्रकृती मागन कील यस्यगो पवद्वाह प्रभो ललित गती भगवान नी चाल के वी छे ललित ललित चाल एक लेके वी जेम समुद्र माथी तरंगो एक पची एक प्रगट थाए ने विलिं थाए प्रगट थाए ने विलिं थाए अने समुद्र नी शोभाने वधारी दे एवी दिते भगवान नी चाल आवी ललित चे प्रत्येक चरण उपाड़े त्यारे भगवान नी नवी चेश्टाना जारे सायंकाले गोचारण करी ने प्रभुपधारता होई त्यारे बल भद्रजीना खबाव उपर एक हाथ मुक्यों होई औने एक हाथ मा वेणु धारण करी होई औने नीची द्रश्टी होई औने जुमता डोलता हाथी जेवी मदमस्त चाले आवे आ भगवाननी ललित गती पचि वल्गु हास वल्गु हास एकले मा हसे तो तेमा वात्सल्यनों भाव प्रगट्था है योगी हसे तो तेमा समत्वनों भाव प्रगट्था है संत हसे तो तेमा करुणानों भाव प्रगट्था है शत्रु हसे तो एमा उपहासनों भाव प्रगट्था है महीत्र हसे तो एमा प्रेमनों भाव प्रगट्थाए बाडख हसे एमा निर्दोष भाव प्रगट्थाए आप बद्धानों सर्वाडों करिये तेवु हास्य प्रगट्थाए एने केवाई वल्गु हास्य अमुक शब्द एवा होई छे एनो कोई अनुवाद थाई शके नहीं कोई भाशांतर थाई शके नहीं वल्गु हास वो शब्द छे आप बद्धा भावों नो समन्वई करनारू भगवान नो हासिय यह ने के वाई वल्गु हास ललित गति विला सवल्गु हास एक तो हासिय यह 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 भगवान हसता होई तो यह हासिय नियंदर मुग्द थी जवाई अने त्रिजु प्रणय निरिख्षण भगवान नी द्रष्टीना नेत्र कटाक्षेवा केक वकत जेना उपर भगवान नी द्रष्टी गई भगवान ने आधिन थेई गयो तो आ तमारी आवीचेश्टावों मा गोपियो तद्रुप बनेंदे तमने प्राप्त थेई तमा प्रभु तमने प्राप्त थे गई एवा प्रभुमा मारी वृत्ती स्थीर थाओ आम कई अंतिम श्लोकनी अंदर भीष्म सर्वस्वनू समर्पण भगवान ने करें तमी महमाजम शरीर भाजाम रुदी रुदी धी श्थितमात्मकल्पितानाम प्रति दृषमिवनैक धार कमेकं समधि गतोस्मिविधूत भेदमोहां इप्रभु हवेओं बिलकुल शुद्ध बुद्ध छो अने तमने समर्पित्थव छो आरिते अज्यार श्लोकमा भिष्म महराजे भगवान निस्तुति करें अने कृष्ण एवं भगवती मनोवाग दृष्टि वृत्ति भिही आत्मन्यात्मानमा वेष्या सोंतस्वास उपारमता बिश्म माथी ये तेज प्रगट थेऊ ए भगवत तेज मा लीन थेऊ सोंतस्वास उपारमत्थ अईतर एय आरण्यकनू वचन छे आवा महापुरुषोना प्राण शरीर माथी निकळया पछी उप्पर ना कोई लोकमा जता न थी शुथ आई चे तो त्या लख्यू छे नतस्या प्राणा उत्क्रामंती इहई वप्रविली यते सन्मुखत भगवान हता एटले उपर ना कोई लोकमा भीष्मना प्राण गया नहीं पनाखो नी सन्मुख्य भगवत स्वरूप हतू ये स्वरूपमा भीष्म महाराद ना प्राण विलिन थया संपध्यमान मागनाय भीष्मम ब्रह्मन निश्कले सरवे बभुष्ते तुष्णिम वयाउँ सीव अधिनात्यये मुक्ति नी प्रकार जुदा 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 छे भागवत मा जेने-जेने मुक्ति भगवाने करी पजी ये राक्षस होय भक्त होय गमेती होय पन दरेकनी मुक्ति करी त्यारे जुदा जुदा शब्दो मुक्ति माटे वाप्रया जे अघा सुर्ण उद्धार करेओ त्यारे लख्यू जे विवेश तस्मिन मिशताम दिववुकसाम दिव्यलोकनी प्राप्ति करावी अजा मिलना जारे उद्धार करेओ भगवाने त्यारे त्यारे अजा मिलना उद्धार मा लख्यू छे अजा मिलोप्य गद्धाम किम पुनश्रद्धया गुरुणन भगवत धाम मा आजा मिलने मुख्यू अने युदिष्टिर महाराज जारे हिमालई मा गया नेमना प्राण गया त्यारे लख्यू छे सर्व मात्मन्य जुहविद ब्रह्मा न्यात्मान मव्यये ब्रह्म मा विलिन थया अर्जुन महाराज ना प्राणोत सर्ग थया त्यारे लख्यू विशो को ब्रह्म संपत्या संचिन्न द्वैत संशया द्वैत थी पर थया अने बिश्म महाराज ना प्राण गया त्यारे संपत्यमान मागना ये ब्रह्मनी निश्कले सनमुखच ब्रह्मरूप भगवान उभाहता ये भगवान मयमना प्राण लिन थया अने बिश्म महाराज आप प्राण प्रयाण करिऊ त्यारे शू थयू तो केछे सर्वेब भूवुस्ते तुष्णिम् वयाउं सीव दिनात्यये सायंकाल पछी माडा मा फरेला पक्षियो जे मौन बनी जाए शांत बनी जाए एम बिश्मना जारे प्राण प्रयाण थया त देवखते उपस्थित जे राजर्शियो देवर्शियो ब्रह्मर्शियो के महा पुरुशो हता ए बधा रात्री ना समय मा जें पक्षियो शांत थी जाए एम मौन बन्याए एनू तात परियाश हो आपना संबंधिनी चल्ली अवस्था होय मृत्यू निकट होय और आपने भ्रवाम पहीं महिए खाणनी छोब खबर इस राल गएं है तो सुरुपर वानू बने तो भगवान ना मुंपर लें नाई तो शुआ करवानू रहानूं चूपरानू पण लौकिक वातों करली ज्यू ये नहीं आपने लौकिके वातों करिये तो मर्णार ना प्राणा न कि अम्मंदी होई ने खबर काड़वा गया होई तो खबर काड़वा जनारावों छली वक्षा ते पोतानो परीचेए आपपानू चूकता नची दादा ने थोडि वार भान आउतू हौए दोडि वार जतू हौए होसने बेहोसने स्थिती चालती हौए इकला माँ अवा भी एमनी नजीक जाइ दादा मने ऊड़क्यो अरे आखी जिन्गी थी दादा तने ओडखे जे अवे तो ओड़कता हो तो ये भूलवानू छे पजी ये ओडखाण आपनार के के मने ना ओडखे ओफलानो अवे छली वकत नी ओडखाण इटले पाक की ओडखाण न भूलाई तेवी पजी जेने ओडखाण आपिऊ ये बे पांच वर्षे ने त्या दिक्रो थाए ने इटले सगावाला ये रमडवा जाए त्यारे गाल उपर चुटी खणे दिक्राने अने क्या अद्दल दादा जेवो छे एनु कपाड दादा जेवो छे एना गाल दादा जेवा छे एनु नाक दादा जेवो छे दादा जेवो छे नहीं दादा दिक्रा थाई ने आवया छे गारण आपने मानिलो के कोई सोना चादी नी किमती वस्तु खरिद भी हो यह तो गमे तेनी दुखाने थी खरीदता नथी क्याती खरीद यह ओडखीता हो यह जाना परिचित आप परीचित आपने किमती वस्तु खरीदे कि हम आपने मन में वह भरस हो रहे कि खात्री लाइक वस्तु मड़से और भविश्यमा कई खराबी असे तो जवाब आपसे हम आपना मां थी उपर जाए ने फरेहीं आवानु थाए तो यह लोको यह वुज विचारे थे कि नवा घरा क्या सुदिश इटले जोईला जाणेलाने अनुभवलाचा हमने त्या जवाद यह बापा होय से तेट दिक्रा थाईजे अने दिक्रा हो अने तत्र दुदुंभयो नेदुर। देवमानव वादिताहा ससंसू साधवो रागनाम् खाथपेतु पुष्पवृष्ट यहा। भीष्व महराज ने स्रद्धान्जली समर्पित करवामागी। त्रण प्रकारनी स्रद्धान जली भिश्मने समर्पित थाई आपड़ी स्रद्धान जली तो मोटा भागी गंबत आवे तेवी होई छे एक तो कोकनी घेर मरण थयू होई ने सगा संबंधिके परीची तो आवे आवता पहला दस चे गया फौन करें हों केवी रिचे गुजरी गया यहनी पाक की माही ती लेवा हॉस्पिटल मा क्वानी घेर थी टिपिन जतु तू मोटा ने त्या थी के नाना ने त्या थी यहनी माही ती ले रात्रे दवाखाना मा क्वान एमनी जोड़े सुतू तू यहनी माही ती ले पाक की माहिती लई ना आवें छताई ब्याषणाम आवेट लखे अचानक आवी तो अमने खबर एइन आती अले रवादे तो पाक की माहिती लई ना आयो जे के वी रिते गुजरी गयान कौने त्याथी टिफीन जतु तुन दीवसे कौन रहतु तुन रात्रे कौन रहतु तुन पछी अटले थी अटके दिंग मानिलो के कोई प्रतिष्ठित व्यक्ति होय अने ये गुजरी जाए तो छापा मां आटली जग्या मां येमनी गुजरी जवाना समाचार छपाए येमां गम्मत थाए सू लखे इस समाचार मां येमनी पाचळ शोख करता बे पुत्र अने येमना पतनी ने मुक्ता गयाच ये अउ लखे हैपणने था है हैंने लइग या होत तो सारू थात कारण करग जे कई उपद्र रहू छे या मुकीन गया है róż हे अता येमनो कोई उपद्र्र हुआ तो नहीं पाची कोई संपन्न होय तो चापा मां श्रद्धान जली छपावे एमा यू लखे जीवन तो यू जीवी जान्या के मृत्यों शर्माई गयू लो मृत्योंने शर्मावे एनू फुल टाइम उपाडवानुज काम छे एटले एने कोई दाड़ों कोई ने लई जता शर्मावती नथी छता आपड़े यू लखिये पछी एथी वधारे कितलाक लखे फुल गयूने फोरम रही एनो बिजो अर्थशु थाए एतो जाए पण एऊ उधू मारी ने जाए के चार पेड़ी सुधी जगड़ा चाले तो समझवानू फूल गयू पण अजू सुधी एनी फोरम रही जाए पजी वधारे पुछा तो व्यक्ति होई तो पंदर दाड़े यहनी शोक सभा बरही शोक सभा मां जेटला उभा थाए एटला पेल्लू वाक्या खास बोले एमना जवा थी जब्बर खोट पड़ी छे केवी तो केचे न पूराई तेवी लो अवे आवी खोटो जगत मां पड़ती हो तो जगत चालतू जे जाए छे तेना विकल्प हम्मेशा सारा आवे छे पर आपने आवू बदू कही है पछी आटले थी अटके नहीं पर बोलता बोलता बोले के हवे तेवो आपनी वच्चे नथी छताय आपनी वच्चे रेशे भूत थाई त्या रेथ हूं सिधी रीते तो भूत के वाइनी इटले आड कत्री रीते भूत कें हवे तेवो आपनी वच्चे नथी नहीं आपनी वच्चे रेशे आपनी बदी श्रद्धान जली आवी बिश्मत Sure Het Little इटले हमने त्रण्प्रकार्णी स्रध्धान जली समर्पित थही सात्वीक राजसी अनेतामसी सात्विक श्रध्धां जली कई तो केछे आकाश माथी देउताओ ये पुष्पनि वुरुष्टी करी ए शात्विक स्रध्धान जली जे राजाओने रुशियो जे उपस्थित हता तेमने भीष्मना गुणोंनु स्मरन करिव ए राजसी स्रद्धान जली छे अने गंधर वो ये दुदुम्हिनो नाद करिव आकाश मंडल मां थी ए तामसी स्रद्धान जली छे आत्रण प्रकार्नी स्रद्धान जली भीश्म महाराज ने समर्पित्थाई युदिष्थिरक्कार इत्वा मुहुर्तं दुख्षितो भवत युदिष्थिर महाराज एक मुहुर्त शोक मगन रया एक मुहुर्त एटले लगभग अड़तारीस मिनिजेटलो समय मर्नार व्यक्तिनी पाचण दुख था उस्वाभाविक छे चता शास्त्रकारों के चे बहुत शोक करवो जोई नहीं एक मुहुर्त शोक करी चित्तने स्वस्थ करी अने मर्नार नूं कल्यान थाय तेवी सत प्रवृत्तिमा लागी जोई जोई एक मुहुर्त परियंत युदि युदिष्थिर जाते करी नी कैम युदिष्थिर चक्रवरती सम्राठ था शास्त्रनी आजना चे के जे सन्यासी नो परमहौंस तरीके गादी उपर पट्टा भिशेक थायते सन्यासी अने जे राजा नो चक्रवरती सम्राठ तरीके गादी उपर अभिशेक थायते राजा मन्ये ना धर्म सरखाज जेम सन्यासि थी कुटुम्ब ना अंगत प्रसंग मा भाग लिवाए नि येम चक्रवर्ती समराथ थी पॉन कुटुम्ब ना अंगत प्रसंग मा भाग लिवाए नि युदिष्ठिर महाराज चक्रवर्ती समराथ हता इतले हमने भिश्मनी स्वयम उत्तर क्रिया करी नी इतले सब्द चे कार इत्वा युदिष्ठिरक कार इत्वा युदिष्ठिर महराजे भायो द्वारा तेमने उत्तर क्रिया संपाधित करी पोते करी नहीं युदिष्ठिरक्कार इत्वा मुहुर्तं दुखितो भवत तुष्ट वुर्मुनयो रुष्टा कुरुष्टं तद गुहियनाम भिही आरिते भिश्मे महा प्रयान कर्यों गानधारी दुत्राष्टने युदिष्ठिर महराज भगवान वगेरे संत्वनाप्यू और भगवान नीने भिश्मनी जिवी इच्छा ने आगना हती ए प्रमाने युदिष्ठिर महराज हस्तिना पुर्णु शाषन करवाला ग्या निशम्य भिश्मोक्तम अथाच्य तोक्तम प्रवृत्त विग्नान विधूत विभ्रमह सशासगामिंद्र इवाजित आश्रयह परिध्युपांतामनु जानु वर्तितः भिश्मने भगवाने जे प्रमाणे उपदेशने आदेश करेलो ये प्रमाणे ते वो शासन करता हता एम केवाई छे के जे भूमीनो राजा सदाचारी अने धर्म निष्ठ होए त्या कोई प्राकृतिक विपत्ति आउती नथी प्रकृति तेने अनुकुड बनी जाए युदिष्टिर महाराज ने वुँ शासन हतू एटले केवु सुख हतू तो केज काम अम्वा वर्ष परजन्या हा रुतू रुतू प्रमाणे जोईता प्रमाणमा खुब वर्षाद वरस्तो हतू प्रुत्वी फढद्रुप हती जेवी अपेक्षाती प्रुत्वीनु करो खेड़ू तोनी ए इच्छाने पृत्वी पूरी करती हती गायो रुष्ट पुष्ट हती दुधाडी हती नद्य समुद्रागीर यहा नद्यो समुद्रो परवतो अनुकुढ हता सा वनस्पति वीरुधा हा वनस्पति वीरुध फलंती अने ओशधी एवा व्रुक्षो ना जुदा जुदा विभाग छे गणावया वनस्पति कोने के वाए व्रुक्ष ने तो के वाए पन वनस्पति न अर्थ शो जेने फूल आवया सिवाए सिधू फड आवे एवा व्रुक्ष फूल विनार बारो बार सिधू फड आवे एने शू के वाए वनस्पति जीवान शुक्षम वनस्पतियों व्रुक्षों छुडवाव एने विरुद केवाए फलंती एटले जेने फड़ आवे एवा व्रुक्ष एने फलंती केवाए अने ओशधी एटले त्रण के चार महिनानी अउधीमा उछरीने स्वयं फल आपीने धान्य आपीने सुकई जाए एने केवाए ओशधी ओशधी एटले जव अगेरे अने अमाथी जे शरीर ना माते दवा बने एने केवाए बे मात्रा वाड़ी आउशधी आबद्धु युदिष्ठिर महाराज ने नुकुडःतू नाधयो व्याधयक्लेशा कोई ने कोई प्रकार नियाधी व्याधी के इकलेश्णता अजात शत्राव भवन जन्तुनाम रागनी करहीचित अजात शत्रू नू शासन अतू युदिष्ठिर ने अजात शत्रू कया चे युदिष्ठिर महाराज अजात शत्रु छे भागवत्मा प्रलाद जी एमनू पण विशेशन चे अजात शत्रु इटले शत्रु नहीं प्रल्लाद ने तो पिताज शत्रु हता अने युदिष्ठिर ने कवरो शत्रु हता अजात शत्रु नो अर्थ छे शत्रु औ प्रत्य पन जे शत्रु भाव राखता नची शत्रु अने मित्र बद्धामा जेने मित्र भाव होए एने केवाय अजात स्ट्रू आवा अजात स्ट्रू युदिष्ठिर महराज शासन करता हता एमना शासनना समयमा उशित्वा हास्तिनपुरे मासान कतिपयान हरिही आवा हास्तिना पूर्मा, अहीं हास्तिना पूर्ण थी, हने कानो हास्तिना पूर्ण, हस्तिना पूर्ण बे नाम चे, एक हस्तिना पूर और एक हास्तिना पूर, हस्ति नाम ना राजाये आ नगर वसावेलू, एटले एनू नाम चे, हने कानो हास्तिना पूर्ण, और हस्तिना पत्त कवरो नी शंख्या वधारे होए और पांडव जेवा विवेक्षिल पुरुषो नी संख्या ओची होए येवु नगर इटले पणे ने शुकेवाए हस्तिना पूरु कर ने शुक माथी मुक्त करवा माथे प्रसनतानो नुभॉ करआवा माथे भगवान कितलाक महिना आहस्तिना पूर्णी अंदर रुकाया और फरी भगवाने पाशी द्वारी का जवानी तहो जैंना संयोग माँ सूक्षे एना वियोग मां दुख थाऊ ती पन स्वाभावी चे दिक्री ना लगन वक्षते दिक्री नो बाप दिक्री ना लगन नो माडवो जे टला उत्साहती मां दे इतला उत्साहती दिक्री ने कई विदाय आपी शके नहीं जह संयोग मां सुख त्या वियोग मां दुख पड़ किटला के विचार्यू, प्रिय व्यक्तिनी विदाय वखतें आखमा आशु प्रगट करवाते अप्शुकन निशानी जे। एम मानी ने किटला के पोता ना आशुने रोख्या। किटला के विचार्यू, विदाय थता भगवान ने खुली आखे, आशु विनानी आखे बरोबर निर्खी लईये। भगवान ना गया पची आशु मात्र अमारो सहारो बनवाना जे। आवो विचार करी किटला के आशुने रोख्या। पड़ किटलाकना आशु एवा संपिला हता के रोख्या रोखाया नहीं। एक पची एक पची एक आख्मा थी निकड़वानू शरू थे। भगवान जारे विदाय थता हता त्यारे सव थी पहला कौनी आख्मा आशु आव्या। सुभद्रा द्रवपदी कुंता विरात तनया तथा सव थी पहला आशु कौने प्रगट थया सुभद्रा जिने। भगवान ना बेन हता। जगत्मा बदात संबंधनी आत्मी हता पन लोई ना संबंधनी वाद जुदी छे। ए संबंधना न्याय सुभद्रा नी आख्मा पिलना आशु प्रगट थया। बिजाक्रमे द्रवपदी नी आख्मा आशु छे। द्रवपदी भगवान ने भाई माने छे अने द्रवपदी ना चीर पूर्याहता प्रभुए। जे आबरू बचावे तेनू नाम भाई ए उपकार नू स्मरण करता द्रवपदी नो क्रम भी जो। कुंता जी रड़े छे पन त्रिजाक्रमे। अक्षु जिवन दुखमा पसार थय। अने जेनू जिवन दुखमा पसार थय। यहने आशु आवे पन जल्दी आवे नही। कुंता जी नी ये विस्थिती छे। इटले एमनो क्रम रडवामा कयो छे त्रिजो। सुभद्रा द्रवपदी कुंता विराट तनया तथा उत्तरा अरे महरूने महरा दिक्रानू प्रभुय रक्षन करियो छे। यह उपकारनू स्मरण करता उत्तरानो रडवामा क्रम चोथो गांधारी पांचमा क्रमे रड़े। यह मानती हती के महरा संतानोना नाश्मा कोई कारण भुथ होई तो कुरुष्ण चे। पड़ भगवाननू व्यक्तित्वेवू हतु के आवू माननारी गांधारी पण भगवानना व्योगने सहन करी शक्या ने। इतले गांधारी नी आखमा आशु। धुत्राष्ट एमनी आखमा यूत्सु वैश्य पत्नित्य उत्पन्न थेलो धुत्राष्ट नो पुत्रा। यमव सहदेवने नकुल व्रुकोदर अश्य धुम्य श्य व्रुकोदर इतले भिम्सेन, धुम्य महर्शी औने आटला पुरुषो मुक्याने पची-पाची स्त्रियो मुक्या, स्त्रियो मत्स्य सुता आदया। पहला स्त्रियों, छल्ले स्त्रियों वच्चे आपुरुषो ना नाम मुक्या। ये बतावा के रडवू ते स्त्रियों सहज स्वभाव छे, पन भगवान जारे विदाई थता हता, त्यारे आ महापुरुषो जेम्न आपने नाम जोया, ते पन स्त्री सहज प्रकृती ना ब तो ते भगवान ना वियोग ने सांकरी शक्या नहीं, छो प्रकारे संबंद था है, शडविधं प्रेम लक्षणं, कया कया छो प्रकार थी, दर्शन स्पर्श सनलाप, सयना सनभोजने ही, दर्शन, स्पर्श, सनलाप, सयन, आसन अने भोजन, आमाना कोईपण प्रकार थी जे भगवान ना संबंद मा आवया हता, ये प्रभुना वियोग ने सहन करी शक्या नहीं, एकाद वकत दूर थी भगवान ने मात्र जोया हता, ये पण भगवान ना वियोग ने सहन करी शक्या नहीं, भगवान साथे जने वाचित करवानों, स समवाद करवान आउसर मड़ो हतो, ये पण भगवान ना वियोग ने सहन करी सकया नहीं, साथे विश्राम करी हतो भगवान नहीं, साथे बेठा हता, साथे भोजन करी हतो, अमाना कोई पण प्रकारे जहने पण भगवान नी जलक मड़ी हती ये भगवद वियोग ने सहन करी शक्या नहीं आवि स्थिति मा भगवान द्वार का जवा तत्पर बन्या अर्जुन महाराजे रथनी लगाम हाथ माली धी प्रभु रथनी अंदर आरूर थया अने विदाईनों आरंब थयो केवी रिते प्रभु द्वार का पहुँचे छे ते कथा आपने कालनी कथा मा श्रवन करीशू श्री बाल कृष्णला श्री नरनारायन देवनी श्री गनश्याम महराजनी